नमस्कार, जय जोहार, मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म, जहां पर आज हमारे चर्चा का, हमारे मंथन का एक विषय जिसे बोल रहे हैं हम क्या, छत्तीसगढ़ में पंचायती राज एवं नगर पालिकाएं। मतलब आज हम डिस्कस करने वाले हैं अनुसूची 11 एवं अनुसूची 12 का। क्लियर? अरे यस और नो, और कौन सा भाग है ये आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। इससे पहले भी हमने क्या किया था, स्थानीय स्वशासन के ऊपर एक और वीडियो बनाया था जिसमें हमने जिला पंचायत, ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत पर एक विस्तृत परिचर्चा किया था। आज के भी जो इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारे पंचायती राज में और कौन-कौन से प्रकार के प्रश्न बचे हुए हैं। साथ में हम देखेंगे नगर पालिका, नगर निगम और नगर पंचायत। क्लियर जी? तो चलिए बिना किसी विलंब के, बिना किसी देर के प्रारंभ करते हैं, श्री गणेश करते हैं आज की इस वीडियो का, जिसमें हम लेंगे पहला प्रश्न। देखिए भाई, पहला प्रश्न क्या बोल रहा है, ग्राम पंचायत के कार्यों का सामाजिक अंकेक्षण कौन करता है। पहले तो आपको प्रश्न समझ आना चाहिए। कई लोग क्या बोल रहे हैं <clears throat> क्या कई लोग क्या बोलते हैं कि सर आप चीज़ों को बहुत धीरे ढील करते हो। अरे भैया, अगर मेरा वीडियो जितने लोग देख रहे हैं, अगर मान लो 5000 लोग या 5 लाख लोग देखे, अगर उसमें एक बच्चा भी नहीं समझ पा रहा है सिर्फ मेरे वजह से, हो सकता है उसके खुद के कुछ व्यक्तिगत कारण हो, तो व्यक्तिगत कारण पे मैं नहीं जाना चाहता, लेकिन अगर मैं बता रहा हूँ, मैं समझा रहा हूँ, तो मैं चाहता हूँ कि एक एक बच्चा को चीज़ें एकदम क्लियर हो, क्योंकि कई बार पेपर ऐसे होता है आप एक आध नंबर से ही कट जाते हो और उसका कारण ये रहता है कि हमारा कंसेप्ट एकदम क्लियर नहीं रहता। तो मैं बिल्कुल नहीं चाहता, मैं इसीलिए आपको लोकल लैंग्वेज में जो हमारी स्थानीय भाषा छत्तीसगढ़ी है उसमें अपन क्या करते हैं, चीज़ों को पढ़ने का, समझने का कोशिश करते हैं। क्लियर जी? तो चलिए देखते हैं। अब बोल रहे हैं क्या, ग्राम पंचायत के कार्यों का सामाजिक अंकेक्षण कौन करता है। तो आपको देखना पड़ेगा सबसे पहले तो सामाजिक अंकेक्षण क्या होता है, उससे पहले आपको समझना पड़ेगा ग्राम पंचायत। हो सकता है कोई डायरेक्ट ये वीडियो पहली बार देख रहा हो और मेरा पिछला वीडियो ना देखा हो। <coughs> उसमें मैंने आपको गांव के बारे में बताया था, मैंने उसमें बताया था आपको ग्राम पंचायत, और उसी में मैंने बताया था आपको क्या, ग्राम सभा। ये सभी अलग-अलग चीजें हैं भाई, तो हमको सबको अलग-अलग चीज <coughs> को क्या करना पड़ता है, याद करना पड़ता है। सबसे पहले क्या होता है, गांव। गांव क्या होता है, गांव का मान लो एक क्षेत्रफल है, एक निश्चित क्षेत्रफल, और उसमें कुछ आबादी मतलब जनसंख्या क्या करती है जी, निवास करती, उसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, गांव। लेकिन आप ये सोचो, मान लो प्रशासन को आपको ऊपर से पैसा भेजना है या आपसे क्या होता है कुछ राजस्व की वसूली सरकार करता है, तो उसको कोई ना कोई क्या होना चाहिए भाई, ये क्षेत्रफल और ये जनसंख्या में आपको एक नया चीज चाहिए। मतलब ये पहला चीज और ये दूसरा चीज तो रहेगा, इसी में जब जुड़ जाएगा आपके लिए प्रशासन।
मतलब एक प्रशासनिक अधिकारी बैठेगा तब क्या बन जाएगा, वही गांव ग्राम पंचायत। लेकिन एक जो ग्राम पंचायत होता है केवल एक गांव होता है, ये जरूरी नहीं होता। जब ग्राम पंचायत में हम क्या देखे थे, मिनिमम दस वार्ड होते हैं और मैक्सिमम कितने, बीस वार्ड हो सकते हैं। अब एक वार्ड के लिए कम से कम सौ मतदाता चाहिए आपको, मतलब एक ग्राम पंचायत के लिए कम से कम आपके लिए क्या चाहिए, एक ग्राम पंचायत के लिए कम से कम एक हजार आपको क्या चाहिए जी, मतदाता, समझे, एक हजार आपको क्या चाहिए, मतदाता चाहिए। लेकिन आपके पास एक हजार मतदाता होने भी तो चाहिए। जैसे आप क्या करोगे, थोड़ा सा बिहार पे चले जाओ, जैसे रायपुर है, दुर्ग है और आपके लिए क्या है <coughs> बिलासपुर है। इधर आपके लिए जो जनसंख्या घनत्व बहुत ज़्यादा है, ये तीनों संभागों में देखोगे। लेकिन आप चले जाओ पूरा बस्तर संभाग, आप चले जाओ सरगुजा संभाग, यहाँ जो गांव आपको मिलेंगे तो एकदम घने घने गांव नहीं मिलेंगे और आपको घर एकदम पास पास नहीं मिलेंगे। तो भाई मान लो एक ठो गांव है और उस एक गांव में मान लो आपके पास पाँच सौ लोग हैं या एक हज़ार लोग हैं, लेकिन क्या एक हज़ार लोग हैं तो सब के सब मतदाता होते हैं क्या जी? नहीं होते ना। मान लो एक गांव में सात सौ मतदाता हैं, तो अभी भी तो आपको तीन सौ और मतदाता का जरूरत पड़ेगा क्या? वो जब तक तीन सौ और मतदाता नहीं मिलेंगे तब तक उसको सरकार क्या नहीं बना सकता, ग्राम पंचायत नहीं बना सकता। तब तक वो केवल क्या कहला रहा है, गांव कहला रहा है, ग्राम पंचायत नहीं। तो ग्राम पंचायत आपके लिए क्या होता है, एक भवन होता है, एक ऑफिस होता है, जहाँ ग्राम पंचायत सचिव क्या करता है जी, एक प्रशासनिक अधिकारी रहता है जो बैठता है। साथ में आप क्या करते हो, अपने लिए एक सरपंच चुनते हो, एक उप सरपंच चुनते हो, आपके लिए एक पंच चुनते हो। अब कुछ लोग के दिमाग में आएगा कि सर उप सरपंच को हम नहीं चुनते। भैया पंच को तो आप चुनते हो ना, और पंच आपके लिए उप सरपंच चुनता है। क्लियर जी? तो अब देखते हैं थोड़ा सा कि ग्राम पंचायत होता क्या है। <clears throat> ग्राम पंचायत बेसिकली ना इसमें तीन ही लोग रहते हैं। आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि थोड़े देर बाद ग्राम सभा आपको समझाना है। आप पिछला वीडियो देखे होगे तो आपको क्लियर होगा, लेकिन देखिए भाई सबसे पहले क्या होता है, गांव का एक सरपंच होता है जिसको आप चुनते हो। उसके बाद इसी में दस से मिनिमम दस वार्ड है ना जी आपके पास ये, और मैक्सिमम कितने वार्ड है, बीस वार्ड है। तो मिनिमम दस आपके लिए पंच होंगे और मैक्सिमम बीस क्या होंगे, पंच होंगे। अब मान लो <coughs> बीस पंच है, उस बीस पंच में एक क्या बनेगा, उप सरपंच बनेगा, उप सरपंच। क्लियर जी, एक उप सरपंच बनेगा। तो आपके पास ग्राम पंचायत में केवल मैक्सिमम इक्कीस लोग हो सकते हैं। देखिए आप देख रहे हो सबसे पहले कौन है आपके लिए, एक सरपंच है, दस से बीस जन क्या है आपके लिए पंच है, और उसी पंच में से एक जन क्या है, उप सरपंच है। तो जब भी ग्राम पंचायत बोलेगा तो आपके दिमाग में सिर्फ यही इक्कीस लोग छपने चाहिए। एक सरपंच होता है, एक उप सरपंच होता है और बीस जन पंच होते हैं। क्लियर जी? अब देखिए उन्नीस जन पंच होते हैं मैक्सिमम।
अब ये जो इनके कार्यों का सामाजिक अंकेक्षण करता कौन है? अब देखिए, आप इस प्रश्न को थोड़ा सा समझिए क्या होता है। आप सरकार आपको पैसा भेजा, अब वो पैसा भेज रहे हैं, उसका सही काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है। मान लो इंदिरा जो बोलते हैं ना, इंदिरा आवास आता था करके, उसी का नाम अब हो गया है क्या, प्रधानमंत्री आपके लिए आवास योजना। तो जो प्रधानमंत्री आवास योजना है, सबको घर बांटना है, तो किसी के पास घर नहीं है, मान लो उसमें चढ़ा दिए कि हाँ पांच लोगों को आवास मिलेगा करके, लेकिन वो पांच <clears throat> लोग को <coughs> पैसा नहीं मिला है और इधर से पैसा पारित हो गया। लेकिन भाई जो इक्कीस लोग हैं इसको चुना कौन है भाई, ग्राम सभा के लोग, मतलब जो मतदाता होते हैं, जिनके पास वोटर आईडी होता है, वही लोग ये बीस इक्कीस लोग को चुने हैं क्या। तो यही इन्हीं जो मतदाता है उन्हीं को बोला जाता है क्या, ग्राम सभा के सदस्य। चूंकि ये उनके प्रतिनिधि है, यही लोग उनको चुन के भेजे हैं, तो इनको कार्यों का जो अंकेक्षण होगा वो भी कौन करेगा, यही लोग करेंगे। क्लियर जी? तो मतदाता करेगा, और जो मतदाता होता है वही क्या होता है, ग्राम सभा का सदस्य। तो इसके लिए आपके लिए आंसर हो जाएगा कौन सी। आपको मैं समझा ज़्यादा रहा हूँ भाई, उसका कारण यही है, आपको चीज़ों को समझना है। ये आगे भी और जब प्रश्न बनाएंगे तो बेस कुछ होते हैं जिसमें आपको समय देना पड़ता है। क्लियर? आगे बढ़े क्या? अगला, सरपंच और उप सरपंच की अनुपस्थिति में ग्राम सभा में बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? ये ग्राम पंचायत नहीं लिखा है भाई, अब समझ आया क्यों आपको बताया था ग्राम पंचायत, ये ग्राम पंचायत नहीं लिखा है। ग्राम पंचायत में सिर्फ कौन कौन होता है भाई, आपके लिए सरपंच, आपके लिए पंच, और ये पंचों से चुना हुआ एक कौन रहता है, उप सरपंच। ठीक है, ये ग्राम पंचायत आपके लिए। लेकिन वो बोल रहा है ग्राम सभा, ग्राम सभा का मतलब क्या बोल रहा था, जितने मतदाता होते हैं, सीधा सीधा बात ये है। लेकिन कहाँ के होना चाहिए, उसी ग्राम पंचायत के होने चाहिए। ऐसे नहीं बाजू वाले ग्राम पंचायत के भी मतदाता आ गए और बैठ रहे हैं, उसको नहीं बोलते भाई। उसी ग्राम पंचायत के जितने मतदाता होते हैं वो ग्राम सभा के क्या होते हैं भाई, सदस्य होते हैं। तो ये क्या करेंगे, अपने बीच से, मान लो यहाँ पे ग्राम सभा में एक हजार क्या आए हैं, मतदाता आए हैं, और आपके पास उस दिन सरपंच नहीं है उपस्थित, और मतलब आपका कैप्टन नहीं है, आपका वाइस कैप्टन नहीं है, तो ये नहीं देखा जाएगा कि क्या लिखा है ग्राम पंचायत सचिव, ये तो आपके लिए प्रशासनिक अधिकारी होता है क्या, <coughs> प्रशासनिक अधिकारी होता है। ये जब पहली बार आपका ग्राम पंचायत जब चुन के आएगा ना, तो पहला बैठक बैठाएगा ये अधिकारी। ये प्रश्न भी आपको पूछता है, आगे देखेंगे प्रश्न के अनुसार ये कैसे पूछता है आपको करके। उसके बाद लिखा है वरिष्ठ पंच।
अब ऐसे थोड़ना है भाई, एक जन पंच चार साल ले पाँच साल से, मतलब चार पाँच चार कार्यकाल पांच कार्यकाल, वो लगभग आठ दस साल से चुनते आ रहा है, सॉरी चार साल बोला ना आपको चार बार, तो लगभग बीस साल पच्चीस साल अपन क्या कर चुका है, वो पंचीगिरी कर चुका है, तो क्या उसको चुनेंगे? ऐसा कहीं प्रावधान नहीं लिखा है। तो क्या है, जितने मतदाता रहेंगे अर्थात जो ग्राम सभा है अपने बीच से उसी समय तत्समय क्या करेगा जी, अपने बीच से एक अध्यक्ष का क्या करता है, चयन करता है। तो ग्राम सभा द्वारा निर्वाचित व्यक्ति वो उतने ही टाइम में जितने टाइम क्या बैठेगा, बैठक बैठेगा तभी। अब मैं आपको एक चीज पूछ रहा हूं, मैं पिछले वीडियो में बताया हूं कि ग्राम पंचायत <coughs> का जो बैठक होता है, ठीक है जी, एक माह में कितने बार होता है, और आपके लिए जो ग्राम सभा का बैठक होता है वो कितने महीने में एक बैठक होना अनिवार्य है, या फिर जो मंथ का गैप है कि इतना मंथ के अंदर होना चाहिए। आप मेरे कमेंट करके बताइए। पूछता है छत्तीसगढ़ आपसे कि ग्राम पंचायत का बैठक एक साल में कितनी बार होना चाहिए और ग्राम सभा में एक साल में कितना बैठक होना चाहिए, आप मेरे कमेंट करके बताएं। पिछले वीडियो में मैंने इसके ऊपर विस्तृत परिचर्चा किया था भाई, क्लियर। तो अभी चलते हैं ग्राम सभा द्वारा निर्वाचित व्यक्ति, क्लियर। आगे बढ़े क्या? <coughs> अगला <coughs> अगला लिखा है छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम के अनुसार ग्राम का अर्थ क्या होता है। अब देखिए भाई, पंचायती राज अधिनियम, चूंकि ये क्या है, जो छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम है वो राज्य सूची का विषय है। अरे यस और नो, अब ये राज्य सूची का विषय है, आप मेरे को बताएंगे कि राज्य सूची में टोटल कितने विषय हैं, आप मेरे कमेंट करके बताएं भाई राज्य सूची में कितने विषय हैं। चूंकि जो राज्य का संवैधानिक प्रमुख होता है, राज्य का संवैधानिक प्रमुख, राज्य का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है भाई? राज्यपाल होता है, सबसे बड़ा आदमी होता है राज्यपाल। जैसे देश के लिए राष्ट्रपति होते हैं वैसे राज्य के लिए सबसे बड़ा राज्यपाल होता है। भैया इसके नीचे सेकंड रैंक में आता है कौन? मुख्यमंत्री, क्योंकि मुख्यमंत्री की जो नियुक्ति है वो राज्यपाल के द्वारा किया जाता है। अरे यस और नो, आप थोड़ा ना चुनते हो भाई मुख्यमंत्री को, हम सीधा भूपेश बघेल जी को थोड़ा ना वोट दिए थे, हम तो नहीं दिए थे, हम तो पिछले टाइम रमन सिंह को भी वोट नहीं दिए, तो हम डायरेक्ट थोड़ा ना चुनते भाई। आप अपने विधायक को चुनते हो और विधायक अपने बीच से क्या चुनते हैं, एक जन मुख्यमंत्री को चुनते हैं, लेकिन वो केवल चुनते हैं, नियुक्ति कौन करते हैं भाई? राष्ट्र सॉरी राज्यपाल करते हैं। क्लियर जी। तो राज्य के सबसे बड़े संवैधानिक प्रमुख कौन होते हैं? राज्यपाल। इसीलिए राज्यपाल द्वारा लोक अधिसूचना के माध्यम से ग्राम के रूप में जिसको विनिर्दिष्ट किया जाएगा, मतलब जिसका लिस्ट में नाम रहेगा उसी को क्या बोला जाता है? ग्राम बोला जाता है या ग्राम पंचायत बोला जाता है। क्लियर। आगे बढ़े क्या? आगे चलते हैं भाई।
अगला क्या बोल रहा है, नगर पालिका परिषद की अवधि की गणना किस तिथि से की जाती है। जब भी आपको पूछेगा कि इस किसी भी चीज का, चाहे वो जिला पंचायत बोले, चाहे वो जनपद पंचायत बोले, चाहे वो बोले ग्राम पंचायत का, चाहे वो बोले नगर पालिक निगम का, नगर पालिका परिषद का, चाहे वो नगर पंचायत का, छह थोक अपन क्या पढ़ते हैं जी, स्थानीय बॉडी पढ़ते हैं ना, तो स्थानीय निकाय पढ़ते हैं ना। तो अगर आपको पूछेगा छयों में किस तिथि से, किस तिथि से क्या होता है अवधि की गणना की जाती है, मतलब पहला दिन कब से गिना जाता है उसको, तो आपके पास चार प्रकार की तिथियां होती है भाई, ये चारों तिथि समझिए। सबसे पहला तिथि ये आता है कि फलाना दिन से क्या होगा, चुनाव स्टार्ट होगा, <clears throat> प्रारंभ होगा, श्री गणेश होगा करके पहले बता देते हैं, ताकि जिसके घर में जितना सामान है, जितना गिरवी रखना है सब रख दो, दूसरे घर चोरी करना है, डकैती करना है, इलेक्शन में खड़े होना है, सब करना है, तो सबके लिए आप रेडी हो जाओ, ऐसे सरकार बोल देता है। आदमी फिर अपने ससुराल जा रहा है, ससुराल से आर्थिक सहायता प्राप्त कर रहा है, अपने भाई से जिससे मारा पीटी होता था उसका गोड़ हाथ चपक रहा है कि भाई मेरे इलेक्शन के लिए पैसा दे दे, अपने पुराने दोस्तों से सबसे पैसा मांगेगा कि मेरे इलेक्शन में खड़े होना है। अब बोल रहा है <coughs> मतदान की तिथि, वो दो तीन महीना से जब से इलेक्शन का तारीख आया तब से पैसा खर्चा कर ही रहा है एकदम पानी की तरह। अब इलेक्शन का तिथि आ गया कि हाँ मान लो एक मार्च को क्या हो गया, इलेक्शन हो गया, चुनाव हो गया। अब उसका जो पोटा रहेगा वो कांपते रहेगा कि इतना पैसा लगाने के बाद मैं हारू मत करके। अब देखना है क्या परिणाम किस दिन आया। मान लो एक अप्रैल को क्या आ गया, परिणाम आ गया। इसी परिणाम को बोलेगा आपको चुनाव प्रकाशन। चुनाव प्रकाशन का मतलब ही होता है भाई रिजल्ट। आपको रिजल्ट कहीं नहीं देगा ना, आपको परिणामों की घोषणा की तिथि नहीं बोलेगा, वो बोलेगा आपको क्या, चुनाव प्रकाशन। चुनाव प्रकाशन हुआ, <clears throat> अब जिस दिन रिजल्ट आया इसी बोल रहे हैं क्या, रिजल्ट। तो जिस दिन रिजल्ट आएगा भाई, रिजल्ट के तीस दिन के भीतर, ये दिन आपके लिए बिकट इंपॉर्टेंट है, बहुत महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना। एक अप्रैल से बोल रहा है तो इसके तीस दिन के भीतर पहला बैठक होगा। क्या बोला, प्रथम सम्मेलन। प्रथम सम्मेलन की बात कर रहा है, पहले बैठक है। अब मान लो भाई आप क्या बोल रहे हैं, इसमें नगर पालिका परिषद बोल रहे हैं, तो नगर पालिका परिषद में पंद्रह से चालीस जन पार्षद क्या होते हैं, चुनाए जाते हैं। किनके द्वारा निर्वाचित होते हैं भाई, जनता के द्वारा प्रत्यक्ष। अब ये क्या करेंगे <coughs> अपने बीच से सबसे पहले तो इनको शपथ लेना पड़ेगा। तो ये शपथ किस दिन लेते हैं, जिस दिन पहला बैठक होगा। और इसी दिन क्या होता है भाई, आप क्या पढ़ रहे हो, नगर पालिका परिषद। तो नगर पालिका परिषद में क्या होता है, अध्यक्ष होता है, और आपके लिए क्या होता है, <coughs> उपाध्यक्ष होता है। यही अगर नगर निगम, सॉरी, यही अगर आपके लिए क्या होता है नगर पंचायत, तो नगर पंचायत में भी क्या होता है आपके लिए अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होता है। लेकिन अगर यही बात होता है किसका, नगर निगम का, तो नगर निगम में कौन होता है भाई, महापौर होता है और आपके लिए कौन होता है, सभापति होता है। तो पहले क्या होता था, ये जो महापौर का डायरेक्ट इलेक्शन होता था, अब इनडायरेक्ट इलेक्शन, अब जनता डायरेक्ट महापौर को नहीं चुनती भाई, क्लियर ना, अध्यक्ष को चुनती है, अब केवल पार्षदों का चुनाव होता है। और ये पार्षद अपने बीच से अध्यक्ष का, उपाध्यक्ष का, अगर नगर निगम में है तो महापौर का, सभापति का क्या करते हैं, चुनाव करते हैं। अरे यस और नो, लेकिन <clears throat> पहले अब चुनाव हो गया, इनको शपथ लेना पड़ेगा भैया। जब तक शपथ नहीं लेंगे तब तक ये ऐसा वाला बात है कि लोग जीत क्या है, लेकिन इनके पास हाथ में सर्टिफिकेट नहीं रहेगा कि आप जीत के आ चुके हो। उसी को बोलते हैं पहला बैठक। पहली बैठक में शपथ होता है, उसी दिन अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की चुनाव होता है। अरे यस और नो, तो आपको याद रखना है क्या, प्रथम सम्मेलन। तो जिस दिन प्रथम सम्मेलन होगा, मान लो बैठे कब, 10 अप्रैल को, तो 10 अप्रैल को अगर क्या हो रहा है आपके पास सम्मेलन बैठ रहा है ना, तो 10 अप्रैल मान लो चल रहा है आपके लिए 2022, तो यहां से 5 साल, अरे यस और नो, तो ऑप्शन के हिसाब से क्या है, परिषद के प्रथम सम्मेलन की तिथि से पहला बैठक कब बैठ रहा है, चुनाव के बाद हमेशा ये देखा जाता है। अरे यस और नो, इसके साथ आपको आगे बढ़ना है, क्लियर। आगे चले। <coughs> एक ग्राम पंचायत का चुनाव 1 नवंबर 2012 को संपन्न हुआ, ठीक है जी, आया हुआ प्रश्न है, जितना पढ़ा रहा हूं सब। 25 नवंबर <clears throat> 2012 को क्या हुआ, इसकी प्रथम बैठक, इसको याद रखना है, प्रथम सम्मेलन की बात कर रहा है। इस बीच 1 नवंबर को क्या हुआ था आपके लिए, चुनाव हुआ था, ठीक है। 25 नवंबर को क्या हुआ, इन लोग का पहला बैठक हुआ। इस बीच ग्राम पंचायत को विघटित कर दिया गया, मतलब ग्राम पंचायत में जितने जन सरपंच और उप सरपंच और पंच थे उन लोग को फायर कर दिया गया, अब तुम लोग काम करने लायक नहीं, ऐसा बोल रहा है। उक्त ग्राम पंचायत के लिए नया चुनाव 20 दिसंबर 2014 को आयोजित हुआ। इस नवनिर्वाचित पंचायत की अवधि क्या होगी, क्या बोल रहा है, और बाद में नया चुनाव हुआ है कब, 20 दिसंबर 2014 को। <coughs> कई लोग इसमें विकट कंफ्यूज रहते हैं, तो समझो एकदम एकदम आसान है। एक जन आदमी है ए, इसकी बाई है बी, वाइफ, बाई की बात कर रहा हूं मैं, बीबी। ये जो उसकी बाई बी है ना, ये भाग गई 4 साल बाद। अब नई बी बी आई, ये 21 साल का था, ये भी 21 साल की थी, दोनों लव मैरिज शादी कर लिए, 4 साल बाद ये निकल ली, नहीं पोसा रहा है आदमी, मेरे खुश नहीं रख पा रहा है करके। अब ये 25 साल में क्या करेगा, नया शादी करेगा। तो भाई जो उसकी दूसरी बाई आएगी सी, तब ये 25 साल का है तो 25 ही साल का रहेगा ना, कि ये हो जाएगा 21 साल का। अरे यस और नो, तो चार साल तो पहले के साथ रह चुका है ना, तो 21 साल का फिर नहीं होगा भाई। तब क्या होता है, शेष अवधि के लिए जितना समय उसके पास बचे रहेगा उसी के लिए उसकी बाई बनेगी ना, वो नई बाई सेम टू सेम होता है हमारे पास इलेक्शन में। अगर एक नवंबर 2012 को क्या हुआ, इलेक्शन हुआ है, क्लियर जी। हमको देखना है रिजल्ट, रिजल्ट कब आया है आपके पास, <coughs> सॉरी रिजल्ट आ गया था कब, एक नवंबर को, 25 नवंबर 2012 को पहली बैठक बैठी। और मैं क्या बोला था, प्रथम या पहली आपके लिए क्या होना चाहिए, सम्मिलन, प्रथम सम्मिलन। अब प्रथम सम्मिलन को देखना है, मैं क्या बोला था, प्रथम सम्मिलन के बाद जिस दिन अगले पांच साल के लिए क्या होता है, इलेक्शन होता है, सॉरी अगले पांच साल के लिए बैठेंगे। लेकिन क्या हुआ, इस बीच विघटित हो गया। अब उक्त ग्राम पंचायत में नया चुनाव 20 दिसंबर 2014 को हुआ, ये दूसरी बाई की बात कर रहा है, उससे हमको मतलब ही नहीं है। हमको देखना है प्रथम बैठक कब बैठा था, प्रथम बैठक से पांच साल के लिए, तो प्रथम बैठक कब है जी, 25 नवंबर, 25 नवंबर 2012। तो हमको देखना है यहाँ से पांच साल, मतलब ये हो जाएगा क्या, 24 नवंबर 2017। अरे यस और नो, तो हमको बस ये देखना है। तो मतलब अगर कहाँ बैठा है दूसरा 20 दिसंबर से, तो इससे कोई लेना देना नहीं है, तो जितना आएगा वो शेष अवधि के लिए आएगा ना, तो आपको याद रखना शेष अवधि, तो हमको कोई लेना देना नहीं, बल्कि नया आएगा, लेकिन इसका एक्सपायरी डेट कब लिखा है भाई, 24 नवंबर <coughs> 2017। तो आप ऑप्शन बी के साथ चलेंगे। कोई भी आदमी नया चुन के आएगा, अगर पहला जो सरपंच है वो तीस साल तीन साल काट चुका है, तो अगला बार जब पंचायत का गठन होगा और नया उपचुनाव होगा तो अगला जो पंच आएगा, सरपंच आएगा, उप सरपंच आएगा, वो कितने साल के लिए रहेगा, दो साल। तो आपको तिथि देखने कोई मतलब नहीं, आपको देखना है पहला बैठक कब बैठा था, तो जिस दिन पहला बैठक बैठे रहेगा तो उसी दिन से पांच साल होता है, तो आप वहां से पांच साल काउंट कर लेंगे, और जो दूसरा आएगा तीसरा आएगा उससे कोई लेना देना नहीं। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या, <coughs> अगला चलते। अगला क्या बोल रहा है, यदि ग्राम पंचायत चुनाव में मतदान के पूर्व किसी अभ्यर्थी की मृत्यु हो जाए तो क्या होगा। पहले तो आपको इसको समझ लो क्या बोल रहा है। यदि पंचायत चुनाव में, अब वो पंचायत चुनाव कुछ भी हो सकता है, जिला पंचायत भी हो सकता है, जनपद पंचायत भी हो सकता है और ग्राम पंचायत भी हो सकता है। मतदान के पूर्व <coughs> मतलब वोटिंग नहीं हुआ है अभी, वोटिंग का लेकिन डेट डिसाइड हो गया। किसी अभ्यर्थी, अभ्यर्थी मतलब हो रहा है जो आदमी चुनाव में क्या हुआ है, खड़ा हुआ है, उसकी बात कर रहा है। अरे यस और नो, की मृत्यु हो जाए तो क्या होगा। पहले बोल रहा है मतदान स्थगित हो जाएगा। आप समझिए यहाँ ए है और बी है और सी है। मान लो ए निपट गया, अब बचा कौन आपके पास, बी और सी। तो बी और सी चाहेंगे क्या कि एक जन आदमी मर गया, क्या हो जाए आपके लिए, मतदान है जो वोटिंग है उसको बंद करवा देना चाहिए, नहीं होगा। मतदान स्थगित नहीं होगा, ये भी आपको क्लियर नहीं है। आगे चलते हैं तीसरा क्लॉज, यदि केवल एक अभ्यर्थी शेष हो तो मतदान स्थगित हो जाएगा। समझिए, मान लो ए है और बी है, ए निपट लिया और केवल दो आदमी लोग खड़े थे किसी एक पोस्ट के लिए, मान लो सरपंच के लिए, एक ठो ग्राम पंचायत है, केवल दो जन उम्मीदवार हैं, एक उम्मीदवार निकल लिया तो दूसरा उम्मीदवार जो है वो बिना वोटिंग के तो जीत ही जाएगा क्या, ये वाली बात है। ठीक है जी, तो यदि केवल एक अभ्यर्थी शेष बचा हो तो मतदान स्थगित हो जाएगा, तो ये सही है भाई, क्लियर। अब देखिए <clears throat> मान लो इसी में ले लो सी, अब इसमें क्या बोल रहा है, केवल एक अभ्यर्थी शेष रहे तो मतदान स्थगित हो जाएगा। मान लो ए मर गया और बी और सी बचा है, तब क्या बोल रहा है, यदि एक से अधिक अभ्यर्थी शेष हो तो मतदान स्थगित नहीं होगा, ये भी सही है। क्यों भाई, ये मान लो ए आदमी है मर गया और बी जो है कर्जा बोड़ी लेके पूरे बीवी का गहना गुड़िया रख के और अपनी बेटी का शादी करने वाला था, सबका पैसा का दहेज को किसमें कर दिया है वो अपने किसके लिए, इलेक्शन में खड़े होने के लिए अपना एक तो किडनी भी लगा दिया, आईफोन रखा था उसको भी गिरवी रख दिया, सब चीज को गिरवी रख दिया है और ये आदमी मर गया। इसके वजह से सोचो चुनाव स्थगित हो जाएगा, इसको कैसे लगेगा। अब इसके पास अगले मान लो डेट को बढ़ा दिए दो महीना, इसके पास कुछ नहीं बचा है और दाव खेलने के लिए। अब उस टाइम सी पैसा खर्चा करेगा और जो लास्ट में पैसा खर्चा हो जीत जाता है। यहाँ तो पूरा गेम खत्म, किसका, बी का। तो बी चाहेगा क्या, तो अगर एक से अधिक अभ्यर्थी शेष बचे हो तो मतदान कभी स्थगित नहीं होता। तो आपको मान लो ए और बी दोनों एक ही गाड़ी में आए थे, दोनों कोई निपट गए, सी पहले जीता जुताया है। तो अगर लास्ट कंडीशन है, चाहे दो जन हो, चाहे तीन जन हो, चाहे दस जन हो, अगर केवल एक आदमी लास्ट में बचा रहेगा तभी मतदान क्या होगा, स्थगित होगा। अगर एक से अधिक आदमी है तो मतदान कभी भी स्थगित नहीं होगा। ये दोनों चीज को याद रखना। और इसमें क्या लिखा है, मतदान स्थगित हो जाएगा, मतदान स्थगित नहीं होगा। अरे जब तक आपको आदमी का, उम्मीदवार का संख्या नहीं पता है तब तक ये आपके लिए डेटा सफिशिएंट नहीं है भाई, आप नहीं बता सकते कि ये होगा कि ये। तो आपके लिए केवल ऑप्शन तीन और ऑप्शन चार सही है, तो उसके हिसाब से हम चलेंगे किसके लिए, सी के लिए। क्लियर, आगे बढ़े क्या। <coughs> पंचायतें यदि समय से पहले भंग होती है तो वह कितने समय के भीतर <coughs> उनका चुनाव होना अनिवार्य है। राष्ट्रपति का चुनाव कब होता है भाई? मान लो राष्ट्रपति का पद खाली हो जाए तो इस टाइम में जो उपराष्ट्रपति होता है और राष्ट्रपति के सभी उत्तरदायित्वों को क्या करता है, निर्वहन करता है। अरे यार सुनो, लेकिन आपको राष्ट्रपति नया कितने छह माह के अंदर चाहिए रहता है क्या? तो हमारे गांव के सरपंच उरपंच लोग भी अपने आप को राष्ट्रपति से कम समझते हैं क्या? गलती चल दो कोई काम को धर के कि सरपंच साहब ये काम है, अभी मैं खाली नहीं हूँ, आदमी कुछ नहीं कर रहा है, रमी सर्कल में रमी गेम खेल रहा है वो, नहीं तो बैठ के सट्टा लगा रहे, उससे उसको मतलब नहीं। पब्लिक आए, लेकिन पब्लिक के लिए क्या है राष्ट्रपति। जब राष्ट्रपति का इलेक्शन छह महीने के अंदर होगा तो आपको याद रखना पंचायतों में भी छह महीना के भीतर आपके लिए चुनाव का, उपचुनाव का प्रावधान है। अरे यार सुनो, आगे बढ़े क्या, आगे याद रखना है हमको क्या कि सारणी <coughs> सॉरी सारणी या सूची वन को सूची टू से या सारणी टू से मिलाए, नीचे दिए गए विकल्पों में सही उत्तर का चयन करें। अरे या सुनो, अब देखिए आपको फलाना ढेकाना दिया है, आपको ऐसे याद नहीं रखना, एकदम सिंपल सा ट्रिक है भाई। मैं याद रखता हूँ सबसे पहले किसको, पंच को। पंच सबसे छोटा आदमी, इसके बाद कौन आता है आपके पास, सरपंच। <coughs> उसके बाद आता है कौन, जनपद सदस्य। उसके <coughs> बाद कौन आता है, जिला पंचायत सदस्य। अरे यार सुनो, इसका एक तो ट्रिक है भाई, सोझे सोझे ट्रिक को रट लो, कभी बाप पुरखा हम ऐसे इसको देखना याद करने का झंझट नहीं रहेगा। आपको याद रखना सनी पाजी, सन्नी देओल को याद रखते हो कि नहीं, तो आपको याद रखना सनी पाजी, वो भी कौन है भाई, पंजाबी आदमी, तो आपको याद रख लेना है क्या, पाजी। तो आपको याद रखना सबसे सबसे पहले क्या, सफेद। पंच जो है वो सादा मारता है, देसी मारता है, आपको याद रखना है क्या, जो पंच है वो सादा प्लेन मारता है ना जी, अब वो थोड़ा ना अंग्रेजी चलाएगा। आपको याद रखना सर, सरपंच, सरपंच क्या करता है, सनी, तो नी से क्या याद रखना, नीला। उसके बाद याद रखना जनपद सदस्य, तो पा से क्या आएगा जी आपके लिए, क्या लिखा है देखो, पीला, तो आपको याद रखना है पीला। और जी से लास्ट में क्या बच गया, गुलाबी, तो आपको याद रखना गुलाबी या पिंक। क्लियर जी, ये है आपके लिए ट्रिक। अब देखिए सबसे पहले क्या लिखा है आपके लिए, सफेद। <clears throat> सफेद क्या बोला था मैं आपको, सबसे पहली सफेद, सफेद किसके लिए होता है, पंच के लिए। दूसरा क्या लिखा है, नीला, नीला किसके लिए होता है, सरपंच के लिए। तीसरा लिखा है कि आपके लिए पीला, पीला किसके लिए होता है, जनपद पंचायत के लिए सदस्य के लिए। और जिला पंचायत सदस्य के लिए क्या होता है, गुलाबी। अब आप ऑप्शन देखिए, ए का फोर, ए का फोर, उसके बाद क्या लिखा है, बी का थ्री, तो बी का थ्री, उसके बाद सी का क्या लिखा है, वन, तो सी का वन, उसके बाद डी का टू, तो डी का टू। तो आपको याद रखना है कौन, आपके लिए <coughs> ऑप्शन नंबर बी सही आंसर। क्लियर। आपको बस ये याद होना चाहिए, नहीं तो होता ये है हम दुनिया भर की चीज़ें लगाते हैं और हमको याद नहीं रहता। तो भाई आपके लिए ये है, आप उस ट्रिक को याद रखना, शनि पाजी आपको सब चीज़ याद हो जाएगा। क्लियर। आगे बढ़े क्या, अगला चलते हैं। अगला प्रश्न ये बोल रहा है निम्नलिखित में सुमेलित नहीं है। एक तो बोल रहा है निर्वाचित सदस्य और दूसरा बोल रहा है प्रतिभूति निक्षेप। अबे प्रतिभूति निक्षेप क्या चीज होता है पहली समझ लो। कई लोग के दिमाग में ऐसे आता है कि सर ये सब चीज हम बाप पुरख हम सुने नहीं है। तो भैया बाप पुरख हम तैयारी करना पड़ता है, तब तो सीखोगे सुनोगे जी। तो आपको याद रखना, इसी को बोलते हैं जमानत राशि। अब देखो आप सुने होंगे कि एकर जमानत जब्त हो गई, आदमी दोबारा इलेक्शन में नहीं खड़े हो सके, एक नंबर के फर्जी खड़े हो तो कोनो आदमी ला वोट नहीं दीजिए, कोनो आदमी ला सुंघीस नहीं है। तो सुंघीस नहीं है क्या होता है, इसको पहले समझना पड़ेगा आपको, ठीक है जी। अब क्या होता है, मान लो एक हजार वोटर थे, अभी एक हजार वोटर में <coughs> सौ लोग तो वोट ही देने नहीं गए, इनको मजा नहीं आया, हम वोट देंगे ही नहीं, हमको कोई लेना देना है। वो, वो वोट कितना पड़ा, नौ सौ। अब ये नौ सौ वोट में क्या है, हमको देखना रहता है आठ सौ वोट मान लो और ये सौ वोट, ये वैलिड वोट थे, या इसी को बोलते हैं वैध वोट, और इसको बोलते हैं इनवैलिड, या फिर इसी को बोलते हैं अवैध वोट। अब अवैध वोट क्या चीज़ होता है ये हमारे लिए काम का है, और वैध मत क्या होता है ये काम का है, तभी आपको समझ आएगा जमानत राशि। अरे यस और नो। अब होता ये है, आप जब इलेक्शन में जाओगे तो एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर ऐसे कार्ड रहता है। अब आदमी जब ठप्पा लगाने जाता है ना, ये तो मनमाड़े पिए रहते हैं, देखना गोड़ हाथ ऐसे कांप रहा है, एक दो जन डोकरी ढाकरी भी जाएंगे, जिन लोग का बस ऊपर से पैगाम आने वाला है लेकिन अभी तक जी रहे हैं करके। मैं किसी के ऊपर टिप्पणी नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कई लोग देख रहे हो यहाँ तो ऐसे हो गया है, मेडिकल फैसिलिटी इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि आदमी निपट ही नहीं रहा है, कोई सौ पार कर दिया, कोई एक सौ दस, कोई एक सौ बीस, ऐसे है कि नहीं है। अब वो कांपते वापते <coughs> यहाँ तक पहुँचे, अरे यस और नो। अब उनको यहाँ मारेंगे, यहाँ मारेंगे, यहाँ मारेंगे तब वोट काउंट होगा। अब वो मार दिए कहाँ पे, ये ले, ये ले, जय माता दी। अरे इसको काउंट कैसे करोगे भाई, तो वोट तो पड़ा है ये नौ सौ वोट में, लेकिन ये किसी को जा नहीं रहा है, तो इसी को बोलेंगे अवैध मत।
केवल जो एकदम सेंट्रल में पड़ा है, किसी एक आदमी विशेष को क्या जा रहा है, एक व्यक्ति विशेष को वो वोट पड़ रहा है, तब वो उस उम्मीदवार के मतों में क्या होगा, गिनती होगा, उसका गणना होगा। अरे यस और नो, तो हमको देखना है कितने वैलिड मत पड़ते हैं, हमको केवल इससे याद रखना है। अगर वैलिड मत का एक बटे छैया, मतलब कुल वैध मतों का एक बटे छह भाग अगर किसी एक आदमी को प्राप्त नहीं होता तो उसका जमानत राशि क्या हो जाता है, जब्त हो जाता है। उसकी बात कर रहा है। तो देखिए सबसे पहले क्या होता है, पंच, उसके बाद कौन, सरपंच, फिर जनपद पंचायत सदस्य, फिर आता है आपके लिए कौन, जिला पंचायत सदस्य। अरे यस और नो। <coughs> मैं क्या बोला था, एक गांव में कितने वार्ड होते हैं, दस से बीस। अरे यस और नो, अरे यस और नो। सरपंच का याद रख लेना, सबसे पहले एक हजार होता है और इसका डबल होता है कौन, जनपद पंचायत, और इसका जस्ट डबल होता है कौन, जिला पंचायत। तो ये तीनों सही हैं। <coughs> हमको देखना है पंच का। भैया मैं क्या बोल रहा हूँ, दस से बीस, तो मैक्सिमम कितने पंच होते हैं, बीस। तो आप इसको अगर एक हजार को बीस से डिवाइड करोगे, अरे यार सुनो, दो एकम दो पंचे कितना बचा, पचास। तो आपको याद रखना जो पंच होता है, पंच का जो जमानत राशि होता है वो कितना होता है, पचास रुपया, ना कि सौ रुपया। तो आपके लिए आंसर नंबर डी सही है कि निम्न में सुमेलित नहीं है। तो सुमेलित क्या क्या है, पंच का होता है पचास रुपया, लेकिन इसमें लिखा है कितना है, सौ रुपया। सरपंच का याद रखना, सरपंच का एक हजार होता है, इससे जस्ट डबल किसका होता है, जनपद पंचायत सदस्य का, और इसका जस्ट डबल होता है क्या, जिला पंचायत सदस्य का। <coughs> आपके लिए ये प्रश्न अगर व्यापम पढ़ रहे हो, एसआई पढ़ रहे हो या सिंगल राउंडेड एग्जाम का तैयारी कर रहे हो, चाहे वो एडीओ हो, चाहे एबीओ हो, चाहे वो आप अभी आ रहा है कि आपके लिए अमीन पटवारी, चाहे आप प्यून का तैयारी करो, ये सब में ये सब पूछा जाता है। मैं आपको तीन चीज़ों का पूछ रहा हूँ, वो तीन चीज़ आप मेरे कमेंट करके बताएंगे। सबसे पहली तो आप बताएंगे मुझे कौन, नगर निगम या नगर पालिक निगम, या उसके बाद बोल रहा हूँ नगर पालिका परिषद, और उसके बाद याद रखना है आपको क्या, अगला नगर पंचायत। इनका जो प्रतिभूति निक्षेप होता है वो क्या होता है। और मैं दो ठो बुक देखा हूँ ऐसी लोकल राइटर का नाम बोल दूंगा तो बेइज्जती हो जाएगा, तो मैं नहीं चाहता किसी को। फिर उन लोग बोलते हैं मैं तुम्हारे ऊपर फलाना कर दूंगा, ढेकाना कर दूंगा।
मैं देखा हूँ नगर पालिका और नगर, नगर पंचायत का सही लिखा है, नगर निगम का जो भी लेटेस्ट एडिशन है उसमें गलत लिखा है। तो आप मेरे को ये बताओ कि इसका क्या होता है, प्रतिभूति निक्षेप या जमानत राशि कितना कितना होता है। मैं आपको 200% इसका कमेंट करके आपको आंसर सही दूंगा, लेकिन पहले आप भी तो देखो, आप किस राइटर का बुक पढ़ रहे हो और वो आपको गलत गाइड कर रहा है, उसी चक्कर में कई बार आप भसक लेते हो। तो पेपर नहीं निकलने का एक बहुत बड़ा जिम्मेदार टीचर भी होता है, और सबसे मेन होता है बुक वाले। बुक आए बाएं छापते हैं, हम उसी को पढ़ते हैं, जाग मारते हैं, आंसर लेता नहीं है। तो आयोग की गलती नहीं है भाई, हमारी गलती है कि हम गलत बुक से पढ़ते हैं। क्लियर? आगे चले क्या? तो ये आपके लिए सही था। आगे बढ़ते हैं। <coughs> न्यूनतम और अधिकतम की संख्या संख्या के विषय में क्या सही है? तो मैं देखूं, मैं आपको ग्राम पंचायत पढ़ा दिया हूँ, मैं आपको जनपद पंचायत पढ़ा दिया हूँ, मैं आपको जिला पंचायत पढ़ा दिया हूँ। पहले वीडियो में सब बताया था कि कितने न्यूनतम वार्ड होते हैं और कितने अधिकतम वार्ड होते हैं, मिनिमम और मैक्सिमम जो वार्ड का नंबर है वो। ग्राम पंचायत 10 से 20 होते हैं क्या? बिल्कुल सही। ग्राम पंचायत 10 से 15 सदस्य होते हैं क्या? नहीं भैया, जितना वार्ड रहेगा उतने सदस्य, मतलब क्या बोल रहा है, 10 से 20 क्या होते हैं हमारे पास पंच। तो भाई जितने सदस्य, सदस्य को ही तो पंच बोला जाता है। और एक वार्ड से क्या रहता है, एक जन पंच होता है क्या? अरे यस और नो कि ऐसे नहीं है भैया, धक्का मुक्की नहीं करना है, दोनों कोई खड़े हो गए ना, दोनों कोई कहा है सगा संबंधी है ना, तो ढाई साल ते कर ले, ढाई साल मैं कर लूँ, ऐसा नहीं होता। एक वार्ड से एक ही पंच होता है, एक पार सॉरी एक वार्ड से एक ही पंच होता है। या अगर आप नगर निगम, नगर पालिका परिषद या फिर आप नगर पंचायत देखोगे तो एक वार्ड से एक ही पार्षद होता है। क्लियर? तो आपको याद रखना एक वार्ड से एक पंच, तो जितना आपके लिए सदस्य होगा, जितने पंच होंगे उसी क्या बोलते हैं, सदस्य। तो ग्राम पंचायत में क्या होते हैं, पंच होते हैं, तो 10 से 20 क्या होंगे, सदस्य होंगे, तो 10 से 15 तो होगा, <coughs> होगा नहीं। जनपद पंचायत क्या होता है, 10 से 20 होता है क्या? नहीं होता। उसके बाद क्या लिखा है, जनपद पंचायत में 10 से 25 सदस्य। अरे यस और नो, अगर आप देखोगे निर्वाचन क्षेत्र, इसमें वार्ड नहीं होता, इसमें होता है क्या, निर्वाचन क्षेत्र। तो इसमें जो निर्वाचन क्षेत्र की संख्या देखोगे तो 10 से 25 सही है। जिला पंचायत में देखोगे तो क्या होता है, 10 से 35 सदस्य, इसको भी क्या बोलते हैं, निर्वाचन क्षेत्र। तो एक जिले में <coughs> एक जिला पंचायत होता है। क्लियर जी? जैसे रायपुर जिला का मैं हूँ, अरे यस और नो, तो रायपुर जिला में आप देखोगे तो एक जिला है तो एक जिला पंचायत, तो अभी आपके पास 28 जिला है तो क्या रहेगा आपके पास, 28 जिला पंचायत। अरे यस और नो, जनपद पंचायत जितना विकास खंड होगा उतना आपके लिए क्या होता है, जनपद पंचायत होता है। तो 146 विकास खंड, तो 146 आपके पास क्या है, जनपद पंचायत। अरे या नो, तो ये भी सही था, ये भी सही था। लेकिन अगर आप देखोगे कि एक जिला में कितना जिला पंचायत होगा, जैसे रायपुर जिला है, ठीक है जी, तो रायपुर में आपके पास विकासखंड कौन कौन है, आप मेरे कमेंट करके बताइए। आप जिस जिस जिला के हैं वहाँ वहाँ विकासखंड की संख्या बताएं। तो जिस जिला में जितना विकासखंड होगा उतना वहाँ क्या होगा, जनपद पंचायत होगा। लेकिन एक जिला में जितना आपके लिए क्या होगा, विकासखंड होगा, तो वहाँ एक एक विकासखंड में एक जनपद पंचायत, और वो एक जो जनपद पंचायत रहेगा वो आपके लिए कितना, 10 से 25 मेंबर में क्या होगा, बटा होगा। क्लियर, आगे बढ़े क्या, तो ये हो गया आपके लिए। तो विकल्प देखते हैं क्या हमारे लिए कौन कौन सही है। पहला सही है, चौथा सही है और पांचवा सही है, तो उसके हिसाब से आपके लिए ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़े क्या, देखिए ग्राम पंचायत को स्थायी समितियों के विषय में क्या सही है। अब इसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा स्थायी समितियां। ग्राम पंचायत में अधिकतम 3 स्थायी समिति हो सकती है, गलत, सरासर गलत। आगे ग्राम पंचायत में अधिकतम 5 स्थायी समितियां होती हैं, हाँ भाई ये 5 होती है, तो ये आपके लिए सही है। उसके बाद क्या लिखा है, एक व्यक्ति अधिकतम 2 समिति का सदस्य बन सकता है, ये भी सही है। एक व्यक्ति अधिकतम, जब 2 ठक सही है तो 3 ठक तो गलत ही होगा ना जी, तो आपको याद रखना ये गलत। उसके बाद क्या लिखा है, <clears throat> ग्राम पंचायत स्थायी समितियों पर नियंत्रण रखती है, ये एकदम सही। भैया जब ग्राम पंचायत का सच वो है आपके लिए क्या होता है, समिति होता है, तो ग्राम ही पंचायत उसको कंट्रोल करेगा ना, ऐसे तो नहीं है राष्ट्रपति आएगा ऊपर से और मेरे कंट्रोल करना है तो मैं कंट्रोल कर लूँगा। भैया ग्राम पंचायत का स्थायी समिति है तो ग्राम पंचायत उसको कंट्रोल करता है। सरपंच तथा उप सरपंच, ये 2 बार लिखा गया है, ठीक है। सरपंच और उप सरपंच की अनुपस्थिति में महिला पंच बैठक की अध्यक्षता करेगी। ऐसा कहीं रिजर्वेशन नहीं लिखा है कि बढ़िया स्नो पाउडर लगा के आ गए तो आप आ गए क्या करोगे, बैठक का नहीं करोगे, तो वो होता है भाई आरक्षण किसमें आपके लिए, जब इलेक्शन होता है कहाँ कहाँ आपको सीट का अलॉटमेंट होता है उसमें आरक्षण। ऐसे थोड़ा ना लिखा है कि कहीं पे आपके लिए क्या बैठेगा, बैठक बैठेगा तो ये इनका फिक्स है, ये जाके वहाँ पे बैठक में क्या करेंगे, अध्यक्षता करेंगे, ऐसा कहीं नहीं लिखा है। क्लियर जी। तो आप देखिए दो तीन और पाँच, तो आपके लिए ऑप्शन कौन है, दो तीन पाँच, तो आपको याद रखना ऑप्शन नंबर सी दो तीन और पाँच हमारे लिए क्या सही है। आगे बढ़े क्या, संविधान की बारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? अब भैया ये विकट सरल सवाल है, मैं आपको पहला वीडियो में बता दिया था, इससे पहली जो वीडियो बनाया था इसमें क्या आएगा आपके लिए, नगर पालिका। पंचायती राज आपके लिए कितना है, ग्यारहवीं अनुसूची है। अरे यार सोनो, दल बदल अभी एकदम ट्रेंडिंग में है, यहाँ से भी प्रश्न बन सकता है। चार आपके लिए अनुसूची दिख रहा है और चार में तीन ठो से अभी आपके लिए प्रश्न बन सकता है क्योंकि इलेक्शन हो रहा है, तो ये आपके लिए बारहवीं अनुसूची में होता है भाई।
ये आपके लिए ग्यारहवीं अनुसूची, दल बदल है आपके लिए दसवीं अनुसूची। आपको पूछता है छत्तीसगढ़ एक ठो और जो केंद्र राज्य संबंध है ये कौन सी अनुसूची से संबंधित है। और दूसरा आपको पूछ रहा हूँ संविधान में कुल कितना अनुसूची है, तो आपको बताएंगे कुल कितना अनुसूची है संविधान में। क्लियर जी, पूछता है छत्तीसगढ़ आपसे। आगे बढ़े, अगला याद रखना है आपको क्या, <clears throat> नगर पालिका के अवधि के विषय में क्या सही है। नगर पालिका की <coughs> अवधि की गणना निर्वाचन के परिणाम की घोषणा की तिथि। मैं बोला हूं परिणाम परिणाम से हमको रिजल्ट से कोई लेना देना नहीं है। अरे या सुनो, हमको लेना देना किससे रहता है? नगर पालिका की अवधि की गणना प्रथम सम्मेलन बोले थे क्या, जिस दिन पहली बैठक होगा, जिस दिन शपथ होता है, उसी की बात कर रहे हैं। ठीक है जी, तो ये सही है। नगर पालिका की अवधि पाँच वर्षीय की होती है, ये तो सबको पता है भाई, चाहे वो जिला पंचायत हो, चाहे वो जनपद पंचायत हो, चाहे वो ग्राम पंचायत हो, चाहे नगर पालिक निगम हो, चाहे नगर पालिका परिषद हो, चाहे नगर पंचायत हो, सबका जो टेन्योर होता है वो कितने साल का होता है? पाँच साल का। यदि नगर पालिका दो वर्ष में विघटित हो जाए, मतलब पहली भा, बाई भाग गई दो साल बाद, ये बोल रहे हैं, ठीक है जी, तो नई नगर पालिका <coughs> तीन वर्ष की अवधि के लिए गठित की जाएगी। अरे यस, तो दूसरी बाई आएगी, टोटल उसको पाँच साल ही अपने बाई के साथ रहना है। पहली बाई भाग गई दो साल में, तो दूसरी बाई कितने, तीन ही साल तो रहेगी, तो ये भी स्टेटमेंट सही है। ठीक है, यदि नगर पालिका <coughs> नगर पालिका दो वर्ष में विघटित कर दी गई हो, नई नगर पालिका पांच वर्ष की अवधि के लिए गठित की जाए, ऐसा थोड़ा है भाई, पहली बाई भाग गई दो साल में और लेकिन उसका टेन्योर बचा था कितना, तीन ही साल का, तो दूसरी बाई पांच साल कैसे रहेगी, टोटल उसको पांच ही साल रहना है, पहली बाई दो साल तो दूसरी बाई कितनी, तीन साल बचेगी। अरे या सो नो, तो ये पांच साल वाला ये गलत है भाई। क्लियर। अब ऑप्शन देखना है आपको तीन, सॉरी दो, तीन और चार, तो आपके लिए क्या है ऑप्शन नंबर दो, तीन और चार। क्लियर। अरे यार सुन, अब आप बोलोगे सर आप बाई वाला क्यों बोलते हैं? अरे भैया जिस चीज़ से आदमी जुड़ सकता है, जो याद हो सकता है आसानी से, ऐसा ही एग्जाम्पल देना चाहिए। अरे यार सुनो, आगे बढ़े क्या, अगला याद रखना है क्या, <clears throat> नगर पालिका परिषद के अवधि में के विषय में क्या सही है। फिर से वही, अध्यक्ष का कार्यकाल पाँच साल होता है, होता है क्या? हाँ। पार्षदों का कार्यकाल पाँच साल होता है क्या? हाँ। उसके बाद नगर पालिका परिषद की अवधि पाँच साल होती है, अरे हाँ। अब भाई फंसोगे ना, <clears throat> अध्यक्ष और पार्षद का कार्यकाल या टेन्योर परिषद की अवधि पर निर्भर करता है, ये एकदम सही है। अध्यक्ष और पार्षद का कार्यकाल परिषद की अवधि पर निर्भर करता है। अब ऐसे थोड़ा है, क्या पढ़ रहे हो आप लोग, नगर पालिका परिषद, और नगर पालिका परिषद को विघटित कर दिया जाए, उसको डिसॉल्व कर दिया जाए, भैया उसको विघटित कर दिए हो, अपने अस्तित्व में नहीं है, अरे या सोनो, मान लो आप समझो कि आपके घर में तीन जन आप भाई हो, पहला भाई बढ़िया पिताजी के मर्जी से शादी किया, दूसरा भाई लव मैरिज शादी कर लिया। अब बाप बोल दे रहा है उसको मैं तेरे जायदाद से बेदखल कर दे रहा हूँ, बाप उसको अपना लड़का च नहीं मार रहा है तो आप दोगे कैसे उसको? अरे या सोनो, अभी आप सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की बात मत करना सर, मैं जिला न्यायालय चले जाऊंगा। आप समझो चीज़ों को भाई, वो आपको अपना लड़का मानेगा तब तो आप बात कर सकते हो जी हक का। अरे या सोनो कि मेरे क्या चाहिए जमीन में पैसा, तो ये क्या बोल रहा है <clears throat> अध्यक्ष और पार्षदों का कार्यकाल परिषद की अवधि पर निर्भर करता है। अगर आप उसको हीरा ठाकुर याद आया आपको सेट मैक्स, अरे या सोनो बिल्कुल वैसी वाली <clears throat> बात है कि अध्यक्ष और जो पार्षद का कार्यकाल होता है परिषद की अवधि पर। अगर आपके लिए नगर पालिका परिषद पाँच साल चलेगा तभी तो जो पार्षद को आप चुने हो और, और जो पार्षद अपने बीच से किसको चुने, अध्यक्ष को, तो जब परिषद चलेगा भाई पाँच साल तो ये भी तो चलेंगे क्या? तो ये पार्षद का <coughs> कार्यकाल पाँच साल का <coughs> नहीं होता, अध्यक्ष का कार्यकाल भी पाँच साल नहीं होता। अपितु ये किसके ऊपर डिपेंड रहते हैं, नगर पालिका परिषद पे। वो किसी चीज, आप छह चीज पढ़ते हो ना हमेशा, चाहे वो क्या हो, जिला पंचायत हो, जनपद पंचायत हो, ग्राम पंचायत हो, चाहे इधर देखोगे क्या आप नगर निगम देख लो, उसके बाद नगर पालिका देख लो, नगर पंचायत देखो। अगर ये छयों में देखोगे ये खुद अस्तित्व में रहेंगे तब तो यहाँ के पंच या पार्षद या फिर अध्यक्ष या सरपंच किस में रहेंगे जी, अपने टेन्योर पे। क्लियर? तो ये सही है। <clears throat> यदि परिषद की अवधि पूर्व भंग कर दी जाए, मतलब पहली से उसको हटा दिया जाए ऐसा बोल रहा है, तो नई परिषद की अवधि पाँच वर्ष के लिए हो जाएगी क्या? ऐसा तो नहीं होगा। मैं क्या बोला था कि दूसरी बाई आएगी तो पहली वाले वो अगर वो चार साल स्पेंड कर चुके हैं तो वो चार साल रहेगा, उसके पास केवल एक साल है, ऐसा वाला बात हुआ था क्या? तो बिल्कुल है। यदि परिषद <coughs> की अवधि पाँच वर्ष की अवधि की पूर्व भंग कर दी जाए और नई परिषद शेष अवधि में, क्या बोला था, जितना साल बचा रहता है उसके लिए आता है। अरे यस और नो? तो आपके लिए <clears throat> यदि परिषद पाँच वर्ष की अवधि के पूर्व भंग कर दी जाए तो नई परिषद शेष अवधि तक बनी रहेगी। तो आपके लिए क्या ऑप्शन नंबर चार सही है, आपके लिए ऑप्शन नंबर तीन सही है, ऑप्शन नंबर छः सही है। तो किसमें है ये? तीन, चार और छः, तो आपके लिए ऑप्शन नंबर डी सही है। क्लियर जी? आपके लिए ऐसा कभी मत याद करना कि जो पंच होते हैं या सरपंच होते हैं, चाहे पार्षद होते हैं या फिर अध्यक्ष होते हैं, चाहे आप नगर निगम में लोगे तो महा <coughs> महापौर ले लो, सभापति ले लो, किसी का टेन्योर फिक्स नहीं होता भाई। आपके लिए अगर <coughs> जिला पंचायत, जनपद पंचायत ये सब किस में रहेंगे, अपने अस्तित्व में रहेंगे, तो वो जितने दिन अस्तित्व में रहेंगे और आप उसी के साथ क्या हुए, निर्वाचित हो गया, तो ये अस्तित्व में है तो आप अस्तित्व में, तो आप पाँच साल के लिए नहीं चुनाते, ये पाँच साल के लिए चुनाता है, ये पाँच साल चलेगा तो आप भी पाँच साल चलोगे। क्लियर? आगे बढ़े क्या, अगला चलते हैं लास्ट प्रश्न के।
नगर पालिका परिषद के सम्मेलनों में किसे मत देने का अधिकार नहीं होता। आप देखो इसमें दो टाइप के लोग होते हैं, चाहे वो बात करे किसका, नगर निगम का, चाहे वो बात करे किसका, नगर पालिका परिषद का, चाहे वो बात करे किसका, <clears throat> नगर पंचायत का। देखिए चीजों को आप समझिए भाई, एक इसमें ना इलेक्शन दो टाइप के होते हैं, तो एक लोग होते हैं जिसको हम चुनते हैं, निर्वाचित करते हैं, <clears throat> और दूसरा होते हैं पदेन सदस्य। अब आप समझो क्या बोल रहे हैं, अध्यक्ष नगर पालिका परिषद, तो नगर पालिका परिषद में अगर क्या होता है हमारे पास पंद्रह से चालीस वार्ड हो रहे हैं, तो यहाँ क्या हो गए पंद्रह से चालीस आपके पास क्या रहेंगे जी, पार्षद रहेंगे। अरे यस और नो। अब ये पंद्रह से जो चालीस पार्षद होंगे अपने बीच से क्या करेंगे, एक जन अध्यक्ष को चुनेंगे, एक जन उपाध्यक्ष को चुनेंगे, और हमारे पास पार्षद कितने बच जाएंगे, बहुत ध्यान से समझिए इसको। टोटल मान लो मैं चालीस लेके चलता हूं, तो एक अध्यक्ष हो गया, एक उपाध्यक्ष, अड़तीस आपके पास क्या बच गया, पार्षद। अरे यस और नो। अब ऐसे नहीं है दोनों को भी पार्षद थे लेकिन ये अपने बीच से चुन लिए ना, अब ये नॉर्मल पार्षद नहीं कहलाते। अगर ये क्या है, नगर पालिका है तो इसी को अध्यक्ष बोलेंगे <coughs> और वाइस कैप्टन को क्या बोलेंगे, उपाध्यक्ष। अगर ये नगर पंचायत होता तो नगर पंचायत में भी अध्यक्ष होते और उपाध्यक्ष होते। अरे यस और नो। लेकिन अगर यही हो जाता आपके लिए क्या, नगर निगम, तो नगर निगम में कितने लोग होते हैं भाई आपके लिए, चालीस से सत्तर आपके लिए पार्षद होते हैं। तो इसमें क्या होगा, एक जन जो आदमी रहेगा कैप्टन, उसको बोलते हैं क्या, महापौर। इसमें अध्यक्ष नहीं होता भाई। दूसरा आदमी होता है आपके लिए कौन, सभापति। तो एक जन महापौर बन गया, एक जन सभापति। आप अगर मैं मैक्सिमम कितना लेके चल रहा हूँ, सत्तर जन पार्षद, तो सिक्सटी एट आपके लिए अब क्या हो गए, पार्षद बच गए। समझे, तो उसकी बात कर रहे हो, क्लियर। तो अध्यक्ष को क्या किसे मत देने का अधिकार नहीं होता। सबसे पहले तो पार्षद, पार्षद कितने चुन के आते, पंद्रह से चालीस। अब इसमें से एक जन आदमी क्या बना, उपाध्यक्ष है, एक आदमी क्या बना, अध्यक्ष। तो ये तीनों को जनता चुनी है ना भाई, तो ये तो क्या करेंगे, वोट देंगे ही। तो किसे अधिकार नहीं होता, मतलब जो आदमी क्या होगा, पदेन। अब पदेन का क्या मतलब होता है वो चीज बता रहा हूं। पहले क्या लिखा है, राज्य सरकार द्वारा मनोनीत सदस्य, इसी को बोला जाता है एल्डरमैन। एल्डरमैन, अभी एल्डरमैन क्या चीज होता है समझिए, मेरे जैसा आदमी रहता है एल्डरमैन। अब चीजों को समझिए बहुत ध्यान से, पाँच मिनट लूंगा लेकिन पूरा चीज समझा दो।
अपन CGPSC का एकदम पेल के तैयारी की, तीन तीन बार मेंस लिखे, इंटरव्यू दिए और फिर नहीं निकला, चुपचाप आके बढ़िया ईमानदारी से पढ़ाई कर रहे हैं, आपको पढ़ा रहे हैं कर, ऐसी होता है ना। अब देखो, मान लो मैं चालीस साल तक पढ़ाया, मेरा पूरा चालीस साल का एज हो गया, मेरे बनने का मन था क्या लोक प्रशासक, लेकिन लोक प्रशासक ना बन के, लोक सेवक ना बन के जनसेवक तो बन ही सकता हूँ क्या। लेकिन आप समझो मेरे जैसे पढ़े लिखे आदमी को जनता चुनती नहीं, क्यों? हम पैसा खर्चा नहीं करेंगे, हम किसी को पिलाएंगे खिलाएंगे नहीं, ऐसे हम गड़बड़ हो जाता है। तो एक अच्छा आदमी भी इलेक्शन में चुन के नहीं आता, लेकिन हमारे जो एक्सपीरियंस होते हैं, जो हमारे अनुभव होते हैं, वो काम होते हैं। अरे यस सुनो, जैसे सचिन तेंदुलकर जी राज्यसभा में चुना के गए थे कि नहीं, लेकिन अगर वो लोकसभा में खड़े होते तो उनके पास फेम है तो वो खड़े हो जाएंगे, संदीप माहेश्वरी है वो खड़े हो गए जीत जाएंगे। लेकिन एकदम मान लो पढ़ा लिखा आदमी है वो खड़ा होगा वो नहीं जीत पाएगा, लेकिन उसके पास बहुत अनुभव है ना जी। तो सरकार क्या कहता है, क्या चाहता है कि ऐसे लोग का जो अनुभव है वो काम पे आए, तो उसको क्या करता है राज्य सरकार खुद क्या करता है, मनोनीत करता है, उसी को बोला जाता है क्या, एल्डरमैन, ताकि वो अपने अनुभव को क्या करे, बांटे। क्योंकि हो सकता है यहाँ पे अगर आप क्या पढ़ रहे हो, नगर निगम, और अभी हम लोग बेसिकली पढ़ रहे हैं क्या, नगर पालिका परिषद, पंद्रह से अगर चालीस कोई पूरा मारी मोहर लगाए ठप्पा, अनपढ़ आदमी आ गए जिनको प्रशासन का कोई ठोर ठिकाना नहीं, हो तो सकता है ना, संभावना है। अब यहाँ पे <coughs> क्या होता है, एल्डरमैन की नियुक्ति होती है, वो आदमी पढ़ा लिखा आएगा, वो जाके क्या करेगा, गाइड करेगा कि सर आपको ऐसे ऐसे करना है, तो वो क्या कर सकता है, सजेशन दे सकता है। और ये एल्डरमैन मतलब समझ लो आप अपने घर के मामा और फूफा, जैसे <clears throat> रिश्ता देखने के लिए गए, लड़का के नहीं जच रहा है लड़की, और बाप को जज गया, अब बाप पूछ रहा है किसको, मामा और फूफा को। अब उन लोग दबाव बनाने की कोशिश करते हैं कि ऐसे कर, ऐसे कर, ऐसे कर, लेकिन लास्ट फाइनल तो लड़का का ही डिसीजन होगा क्या। तो ये जो एल्डरमैन आएगा या राज्य सरकार के द्वारा जो मनोनीत सदस्य रहेगा ना, ये क्या करेगा, पूरे भाषण में बैठ सकता है, उसको देख सकता है, अपना सुझाव दे सकता है। लेकिन जब वोटिंग होगा ना तो वोटिंग में ये भाग नहीं लेगा, क्योंकि ये केवल सजेशन दे सकता है, सुझाव दे सकता है। अरे यस और नो। <coughs> लोकसभा और विधानसभा के सदस्य जो नगर पालिका परिषद के पदेन सदस्य हों। अब एक क्या चीज होता है समझिए, जैसे आपके पास लोकसभा सदस्य, जैसे हम लोग हैं रायपुर के, तो हमारे जो लोकसभा सदस्य हैं कौन है, सुनील सोनी जी, और हमारे यहाँ विधानसभा के सदस्य, आप देखो ये हो है बेसिकली क्या, नगर पालिका परिषद। तो इसमें आते हैं कौन आपके लिए, अगर यही रहता है आपके लिए क्या, नगर निगम। तो नगर निगम में आप देखोगे बृजमोहन अग्रवाल जी को, आप देखोगे किसको, विकास उपाध्याय जी को, तो वो रायपुर पश्चिम से हैं, बृजमोहन जी आपके रायपुर दक्षिण से हैं। एक आपको मिलेंगे जुनेजा जी, ठीक है। <coughs> तो इसको क्या कर रहा है, पूर्ण शहरी लोग वोट करते हैं। और एक है हमारे लिए सत्यनारायण शर्मा जी, उनको क्या आधे शहर आधे गांव वाले कर रहे हैं वोट। तो आधे शहर से मतलब है और हमको पूरा शहर से मतलब, पूर्ण रूप से ग्रामीण नहीं होना चाहिए। अगर पूरे के पूरे उसको क्या ग्रामीण वोटर वोट कर रहे हैं तब वो आपके लिए क्या शहरी प्रशासन में काउंट नहीं होते। तो आपको देखना रहता है ऐसे आपके लिए विधानसभा के सदस्य या विधायक जिसको शहरी वोट वोट कर रहे हैं। अगर शहरी वोटर उसको वोट कर रहे हैं तो वो क्या होता है, पदेन सदस्य। मतलब जो विधायक शहरी क्षेत्र से क्या रहेगा, विधायक रहेगा, वो उस जगह पे मीटिंग में जाके बैठ सकते हैं। लेकिन वो क्या है, पदेन सदस्य, उसको जनता नहीं चुना है, किसके लिए, नगर पालिका परिषद के लिए। इसलिए वो भी क्या कर सकता है, चीज़ों को सुनेगा, अपना सजेशन देगा, तांडव करवा सकता है, लेकिन खुद जाके बटन नहीं दबा सकता कि मेरे को ये आदमी नहीं चाहिए कर, क्योंकि वो आदमी उसमें शामिल है ही नहीं। क्लियर। आगे चले क्या, राज्यसभा के सदस्य जो परिषद के पदेन सदस्य है, तो यही तीनों लोग तो क्या होते हैं, पदेन सदस्य होते हैं क्या जी। तो पदेन सदस्य से हमको मतलब नहीं है, केवल जो निर्वाचित होते हैं जनता के द्वारा, जो कौन होते हैं, वार्ड के पार्षद, उपाध्यक्ष और अध्यक्ष। अगर नगर निगम में देखोगे तो कौन आएगा, महापौर और सभापति, और टोटल जितने <coughs> 68 पार्षद हैं वो, तो केवल इन लोग वोट करेंगे। इनके अतिरिक्त कोई भी आदमी जो पदेन सदस्य होंगे वो कभी क्या नहीं करेंगे, वोट नहीं कर सकते। तो हमको पूछा है किसे वोट देने का अधिकार नहीं है, तो आपको याद रखना है क्या, कोई एल्डरमैन वोट नहीं करता, लोकसभा और राज्यसभा के सांसद वोट नहीं करते और आपके विधानसभा के सदस्य वोट नहीं करते। तो इसके हिसाब से हमको ऑप्शन देखना है चार, पाँच और छः। तो आपके लिए कौन हो गया, चार, पाँच और छः, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर जी। तो देखिए ये था आपके लिए स्थानीय स्वशासन का भाग नंबर दो। मैंने कोशिश पूरा किया था कि और पूरा किया हूँ कि जितना आपको चीज़ों को मैं पढ़ा सकूं और आपके इस एसआई के प्रोग्राम के लिए, चाहे छत्तीसगढ़ पीएससी चाहे छत्तीसगढ़ व्यापम, सभी के प्रोग्राम के लिए जितनी चीज़ें थी हमारे लिए हमने कंसाइज करके देने की कोशिश किया ताकि आपका पेपर निकले और आप एसआई बने। <coughs> और जिस दिन एसआई बनेंगे भाई, मैं चाहूँगा आप मेरे को फ़ोन करें, यहाँ से आपको नंबर मिल जाएगा और मैं आपके घर बोरा भिजवा दूँगा। चूँकि आप मेरे फ्री में पढ़े हो तो बोरा जितना पैसा भेजूंगा उसका मेरे दस परसेंट दे देना। सर हम हर महीने एक लाख रुपया कमा रहे हैं तो दस परसेंट आपको समर्पित करके, क्योंकि आप है तब मैं हूँ और मैं हूँ तब आप हैं। अरे या सुनो, तो सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास है ना। तो आप बढ़ रहे हो तब मैं बढ़ रहा हूँ, मैं बढ़ रहा हूँ तो आप बढ़ रहे हो। अरे या सुनो, तो आपको मैं लास्ट में जाते जाते सबको एक शुभकामनाएं देते जाऊंगा कि आप निरंतर पढ़ते रहिए, निरंतर बढ़ते रहिए और निरंतर गढ़ते रहिए। आप कुछ पढ़ोगे तब हो तो कुछ गढ़ोगे क्या। तो ऐसा एक पद चिन्ह आपका होना चाहिए ताकि आपको अगर कोई देखे, चाहे वो आपका परिवार का, आपके गली का, आपके समाज का कोई भी व्यक्ति हो, तब आपको बोलते बने और आप वो बोले कि अगर आदमी बनना है तो इसके जैसा बनना है, तो कम से कम मसाल की तरह जल नहीं सकते तो मिसाल बनने की आपके मादा होना चाहिए, उतना आपके में हिम्मत होनी चाहिए। अगर आप प्रयास करते रहोगे तब बनोगे। ठीक है जी, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, जय हिंद, जय भारत।